Good morning everyone. In this video we start chapter 10 of class 10. The chapter name is circles. ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। ये सारी जो भी टर्म्स है वो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। सर्कल्स से रिलेटेड है सारी की सारी टर्म्स, ठीक है। तो जो हमारा टॉपिक है वो हमारा टॉपिक है कि टेंजेंट ऑफ सर्कल क्या होती है। मैं आपको बता दूँ कि टेंजेंट वो होती है जो सर्कल को किसी भी पॉइंट पे टच करती है, टच करती हुई जाती है। तो टेंजेंट का टच करना ज़रूरी है। और क्लास नाइन्थ के अंदर हमने देखा था कि कॉर्ड, सेक्टर, सेगमेंट्स, है ना, ये सब भी किसके पार्ट है, सर्कल के, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। A line segment whose end point, ये एक सर्कल है, ये इसका सेंटर है, ये इसकी कॉर्ड है। अब मुझे कैसे पता कि ये कॉर्ड है? क्योंकि line segment whose end point lie on the circle, अगर किसी का end point, end point circle पे लाई कर रहा है, ठीक है, तो is called chord to the circle. उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि वो सर्कल की क्या है, कॉर्ड है। Fine. Next is if a circle and a line have no common point, like मैंने सर्कल बनाया और एक लाइन बनाया, ये टच नहीं कर रही, कोई कॉमन पॉइंट नहीं है इसका, then line is called a non intersecting line, क्योंकि इसको इंटरसेक्ट कर ही नहीं रही, किसी पॉइंट पे काट ही नहीं रही है, ठीक है, with respect to the circle. तो सर्कल के हिसाब से हम क्या बोलेंगे उसको कि वो नॉन इंटरसेक्टिंग है। फाइन। अब ये देखो कि if a line, if a circle and a line have two common points और a line intersect a circle in two distinct point, then the line is called secant. अगर ये सर्कल है, ये लाइन है, ठीक है, ये लाइन इसको, मतलब जैसे ये तो रुक गई थी कॉर्ड, तो ये इसको क्रॉस करती हुई, मतलब दो पॉइंट पे काट के फिर बाहर आ गई, दैट इज कॉल्ड सेकेंट। क्या बोलते हैं इसको? सेकेंट। और if a line and a circle have only one common point, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि टेंजेंट क्या होती है, अगर सर्कल और लाइन अगर एक ही पॉइंट पे टच कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, then it is called a tangent to the circle. क्या बोलते हैं उसको? Tangent. There is only one tangent at a point on the circumference of the circle. भाई ये जो, अ, बाउंड्री होती है वो क्या होती है सर्कल की? सर्कमफेरेंस। तो ऑब्वियसली जो लाइन है हमारी वो कितने, अ, टेंजेंट है वो कितने पॉइंट पे टच करती है, वो सर्कमफेरेंस पे एक पॉइंट से एक ही टेंजेंट टच करती है। और the common point of the tangent and the circle is called point of contact या पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीछे, अ, फिल इन द ब्लैंक्स में है ये पॉइंट हमारा, ठीक है, जिस पर टच करती है वो उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पे जो ये ए है ना वो हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है। अब ये देखो, अ, the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius. जो टेंजेंट होगी वो सर्कल की हमेशा क्या होगी, perpendicular through the point of contact. किसके थ्रू? पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, जिसके थ्रू वो टच कर रहा है, ठीक है। अब the line containing the radius through the point of contact is tangent is called the normal. जो लाइन कंटेन करता है through the point of contact, ये, ये क्या कहलाता है उसका, टेंजेंट का normal to the circle at that point ठीक है? And there is no tangent to the circle passing through a point lying inside the circle किसी भी सर्कल के अंदर वाले पॉइंट से टच करती हुई टेंजेंट कभी नहीं होती है। टेंजेंट का होती है हमेशा सर्कल की बाउंड्री पे टच करती हुई सर्कमफेरेंस पे। आप बोलो कि भैया हमारी टेंजेंट ओ से पास हो रही है तो वो टेंजेंट नहीं होती, वो डायमीटर होती है, क्योंकि वो सेंटर से पास हो रही है। There are exactly two tangent on to a circle through a point lying outside the circle अगर आप बाहर कोई पॉइंट ले रहे हो, ये हम कंस्ट्रक्शन में देखेंगे, क्योंकि कंस्ट्रक्शन में यही है हमारा। अगर आप बाहर कोई पॉइंट ले रहे हो और फिर आप ये बना रहे हो टेंजेंट तो वो उसको एग्जैक्टली टू पॉइंट पर टच करती है। कैसे? जैसे कि सर्कल है। और मैंने बाहर एक पॉइंट लिया है आउटसाइड तो इससे एक टेंजेंट निकल सकती है और दो टेंजेंट बस यही पॉसिबल है। ठीक है exactly two tangent there are exactly two tangent to a circle through a point lying outside the circle like this and the length of the segment of the tangent अगर अपन इसकी बात करें कि इसकी लेंथ कितनी होती है एक्सटर्नल पॉइंट से and the point of contact with the circle is called length of tangent obviously क्या बोलते हैं उसको अपन? टेंजेंट की लेंथ बोलते हैं। And the length of tangent drawn from from an external points of a circle are equal अगर मैंने इस पी पॉइंट से, ठीक है, दो टेंजेंट खींची तो दोनों की लेंथ क्या होगी आपस में? बिल्कुल सेम होगी। मान लीजिए ये पी आर है और ये पी क्यू है, ठीक है तो P R equals to P Q ज़रूरी है कि दोनों की जो लेंथ होगी वो क्या होगी आपस के अंदर? इक्वल अब आप फ़र्स्ट क्वेश्चन देखो जो हमारा इसका है, मैं आपको डायरेक्ट इसी में से बता देती हूँ, क्योंकि मुझे वैसे भी आपको पीडीएफ सेंड तो करनी ही है। How many tangents can a circle have एक सर्कल पे कितनी टेंजेंट्स हो सकती है? तो एक सर्कल पे, एक पॉइंट से नहीं बोल रहा वो, क्योंकि एक पॉइंट से एक ही टेंजेंट निकलती है। बट सर्कल पे सर्कमफेरेंस पे there are infinitely many tangents a circle can have बहुत सारी टेंजेंट हो सकती है तो उसका आंसर क्या है? इनफाइनाइटली मैनी टेंजेंट ठीक है? अब आ जाओ फिलअप्स पे। A tangent to a circle intersected अगर अपन को टेंजेंट सॉरी जो टेंजेंट है वो सर्कल को कितने पॉइंट पे कट करती है? Only one and one point पे। A line intersecting a circle in two point is called secant जो लाइन सर्कल को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Secant a circle can have two parallel tangent मैंने आपको डायग्राम बताया था कि ये सर्कल है, ठीक है? तो अगर एक टेंजेंट मैंने यहाँ खींची, उसके पैरेलल कितनी पॉसिबल है? इतनी पॉसिबल है तो दो ही पैरेलल पैरेलल टेंजेंट पॉसिबल है अटमोस्ट क्योंकि जब आप यहाँ से खींचोगे तो वो टेंजेंट नहीं होगी, वो उसको कट करेगी पॉइंट पे। The common point of tangent to a circle and the circle is called point of contact मतलब जो कॉमन पॉइंट होता है टेंजेंट का सर्कल पे और सर्कल का, उसको अपन क्या बोलते हैं? पॉइंट ऑफ़ कॉन्टैक्ट जो उस पर टच करता है। ठीक है? थर्ड क्वेश्चन देखो।
A tangent PQ at a point P, like this, ये PQ है, ये पॉइंट P है, ठीक है। 5 centimetre meets a line through the centre, ये लाइन को मिलती है सेंटर पे 5 सेंटीमीटर पे। एट अ पॉइंट क्यू, किस पे मिलती है? पॉइंट क्यू पे, सो that कि ओ क्यू जो हमारा है वो कितना हो रहा है? 12 सेंटीमीटर। और लेंथ ऑफ पी क्यू, आपको पी क्यू की लेंथ निकालनी है। देखो ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है, अ, राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि, अ, हमको ये पता है कि ना <clears throat> tangent और रेडियस आपस में 90 डिग्री बनाती है, और 90 डिग्री मतलब right angle triangle, right angle triangle मतलब हम लोग यहाँ पे क्या अप्लाई कर सकते हैं? पाइथागोरस। अब वो कैसे अप्लाई होगी? ये हमारा बेस है, ये हमारा परपेंडिकुलर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? हाइपोटेनियस। और हाइपोटेनियस कैसे निकलता है इसका? देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि the tangent to a circle is perpendicular to the radius through the point of contact, ठीक है। तो अब क्या होगा, मेरे को पता है कि ये 90 डिग्री और 90 डिग्री तो हम लोग क्या अप्लाई करेंगे यहाँ पे? पाइथागोरस। तो ये देखो, और 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर कितना हो जाता है? 12 का स्क्वायर और 5 का स्क्वायर 144 और 5 का स्क्वायर 25, 144 25 169। इसका आंसर क्या है हमारा? 13 सेंटीमीटर। Answer is B. पर इस केस के अंदर हमारा आंसर क्या है? डी। क्यों? क्योंकि है ना, जो हमने मान के अभी जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया वो तो क्या था कि अगर वो हाइपो होता, हाइपो होता तो लग जाता, पर वो हाइपो नहीं है हमारा, हाइपो हमें गिवन है, हाइपो इज 12, ठीक है, और बेस इज 5 या परपेंडिकुलर मान लो। तो अब क्या होगा, ये माइनस, क्योंकि हमको पता है जब भी हमको हाइपोटेनियस निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको माइनस करते हैं, ठीक है। और एक और बात, हमें कैसे पता कि ये हाइपोटेनियस है, क्योंकि 90 डिग्री यहाँ बन रहा है, अगर यहाँ बनता 90 डिग्री इन दोनों के बीच में बनता तो ये हाइपोटेनियस होता, ठीक है। अगर यहाँ 90 बन रहा है तो ये हाइपोटेनियस है, इसका मतलब ये गिवन है हमें। तो अगर हमें ये निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों को आपस में माइनस करना पड़ेगा। तो बाय पाइथागोरस थ्योरम हमारा आंसर क्या आ जाएगा कि पी क्यू का square is equal to O Q square minus O P square. तो 12 का स्क्वायर माइनस 5 का square 144 minus 25 कितना आता है? 119। 119 किसी का रूट नहीं होता, तो हमारे पास ऑप्शन के अंदर root one one, root one one nine है, है ना, that is option D. तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? Option D. और जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो तो ऐसा ही है, जस्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन है कि draw a circle and the two lines parallel to a given line such that कि one is a tangent and the other one is secant to the circle. हमें दो लाइन बनानी है और ये ऐसा बताना है कि भैया एक सेकेंट हो दूसरी टेंजेंट हो। तो ये हमने सर्कल बनाया, ये हमने सेंटर बनाया, अगर इसको टच करके निकले मतलब काटते हुए दोनों पॉइंट्स पे लाइक this, तो this is secant, this is tangent, क्योंकि यहाँ टच कर रही है। और ये क्या है हमारी गिवन लाइन, इसको हमने पहले यहाँ टच किया तो टेंजेंट बन गई, और इसको इधर ले गए तो ये सेकेंट बन गई, और इसी को अगर यहाँ ले आते ऐसे काटते तो वो डायामीटर बन जाती, पर वो डायामीटर नहीं बनती क्योंकि डायामीटर यहीं पर रुक जाती है। क्लियर है? तो ये हमारे 10.1 के बेसिक थे, और जो 10.2 है ना उसमें भी हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं करना, यही सर्कल वर्कल होंगे, टेंजेंट होंगी, टेंजेंट को देखेंगे हम लोग कि भैया कहाँ टेंजेंट टच कर रही है, तो हाइपोटेनस निकालना है या परपेंडिकुलर निकालना है या पाइथागोरस लगानी है, वही सब करना है हमें, ठीक है। तो वो हम लोग नेक्स्ट में देखेंगे, और 10.2 के बाद हमारा 10 चैप्टर भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग मिड टर्म टू के चार चैप्टर खत्म कर चुके होंगे, फिर हमारे पास ओनली एक चैप्टर रहेगा, क्योंकि दो चैप्टर तो हम लोग ऑफलाइन क्लास में करेंगे। Fine, thank you, have a good day.